आज हमारा टॉपिक रहेगा गती की अब्धार्णा एवं गती के प्रकार तुस्वर परता हम जानेंगे बिराम तथा गती की अवस्था क्या होती है किसी वस्थू की बही यदि समय के साथ बस्थू की इस्तिती में परिवर्टन ना हो तो बस्थू बिराम वस्था में कहलात कोई मीज अपनी जगे पर अपनी अभी है तो वह बस्तू कहली है कि बिराम वस्ता में और यदि समय के साथ बस्तू की स्तितिमर्न में पन्हें में होगई जैसे हम पैदल चलते हैंट हमारी समय की साथ हम चलनाय और दौड रहा हैं तो हम गतिया क्याएं कोई कार, साइकल, मोटर साइकल, कोई पंखा अगर चलना है यानि कि समय के साथ उसकी इस्तिती में परिवर्तन हो रहा है तो बस्तू गती शील कहलाएगी अब हम बात करेंगे गती के प्रकार तो सरप्रतम आप देख सकते हैं नमबर एक आपको दिखा रहा है सरल लेखिये गती सरल लेखिये गती जब कोई बस्तू सरल लेखा में गती करती है तो उसकी गती सरल लेखिये गती कहलाती है जैसे सडक पे दोलते बहान हो गए दोलते खिलाडी तो उनकी गती कहलाएगी वो सीधी देखा में जा रहा है, सरल लेखिय गती में चलना है, तो सरल लेखिय गती कहलाएगी बरतिय गती, बरतिय गती कहती है जब कोई बस्तू किसी निशित बिंदू के चारो और एक निश्चित दूरी पर यानि कोई बस्तू है और किसी निश्चित बिंदू को चारो और निश्चित दूरी पर बढ़ताकार मार्क पर चक्कल लगाती है तो उसकी गती बढ़ती गती कहलाती है जैसे सूरे के चारो और प्रत्वी की गती क्या प्रत्वी सूर्य के ज्यादा दूर या कम दूर या अपने एक निशित मारक पे तो गती करती है निशित दूरी पे तो गती करती है ऐसे ही प्रत्वी के चारवार चंडर्मा की गती तो कोई वस्तू अगर किसी निशित मिन्दू को चारवार निशित दूरी पर और घूमे कैसे वर्ताकार मारक पर तो वो गती बर्तिये मार कहलाती है बर्तिये गती कहलाती है बर्तिये मारक ना कहके बर्तिये गती कहलाती है और घणी के जैसे सुईयों की गती हो गई और कोलू चलाते हुए बैल की गती और कई बार बच्चों आपने देखा होगी कि आप किसी गैंद को ये इट को डोरी से बांद कर अपने चारों और घुमाते हैं तो आप हो गए निशित बिंदू और दूरी की दूरी आपकी निशित दूरी हो गई और गैन बस्तू क्या है बरताकार मारक में घुनती है तो वर्ति गति कहलाती है घुल्डन गति नमबर तीन तो बच्चों आप लट्टू का सबसे बड़िया एक्जामपिल है और इसमें क आपने देखा होगा कि अग्ष के परिता गुमता है और गुमता है गुनव關係 करते हैं चार के आउर्ति कालाते हैई नtsåले ले ले सिंदूपती कित्या आफर्वार्ति के न मोई बड़िया कंचकार की बार-बार क्यार कि आसने निश्चिछ पिलता है यह यह अपनी गति को द यानि निश्चे समय बाद बार बार अपनी गति को दोहराए तो आवर्ति कहलाती है तो उसकी गति आवर्ति कहलाती है जैसे सूरे के चारोवा प्रत्वी की गति तो प्रत्वी बार बार एक निश्चे समय बाद फिर दुबारा से रोटेट करती है रेवलिशन करती है तो ये गती के कलाएगे आवरती गती तो घड़ी के सुईयों की गती आप देख सकते हैं घड़ी की घंटे के सुईय हो यह मिनिट की यह सेकंड की तो बार बार एक निश्चिस समय बाद वो अपनी आवरती अपनी दोहराती है दोलन और कमपन गती पांचमा नम्मर है जब कोई बस्तू अपने मद्धे इस्थिती के दोनों और सरल लेखा में गती करे बच्चे उसका सबसे बड़ा एक्जामपल है जूला जब आप जूले पे जूलते हैं तो जूला पहले मद्धे इस्थिती के एक तरफ जाता है फिर बापस आता है मद्धे इस्थिती में और मद्धे इस्थिती के दूसरी तरफ जाता है फिर बापस आता है मद्धे इस्थिती में यह गती जब कोई बस्तू अपने मद्य हश्ति के दोनों और सरल लेखा में गती करती है तो यह कहलाती है दोलन यह कंपन कहलाती है एक कंपन इस्प्रिंग आपका बहुत अच्छा उधारान है जब इस्प्रिंग को दवा कर चोड़ते हैं तो वह कंपन करने लगता है जूले पर जूलते बच्चे की गती जूले की गती और दिवार घड़ी के पैंडूलम की गती ये सब किसके एक्जामपिल है दोलन और कमपन गती के तो इस प्रकार से हमारी जो पांच गती के प्रकार हैं उनको हमने जाना है मैं डॉक्टर सचीन शुकला आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद